सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 19 दिसंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए पहला प्रश्न क्या है। अभी हाल ही में जारी डेटा एनालिटिक्स कंपनी यूजीओवी के अनुसार सबसे प्रशंसित पुरुषों यानी कि मोस्ट एडमायर्ड मैन की सूची में टॉप पर कौन है? तो आंसर होगा बराक ओबामा। तो डेटा एनालिटिक्स कंपनी है यूजीओवी और इसने दुनिया के सबसे प्रशंसित पुरुषों यानी कि मोस्ट एडमायर्ड मैन टॉप 20 की सूची जारी की है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आठवें स्थान पर है। वे भारत से शाहरुख खान हो गए, सचिन तेंदुलकर हो गए, अमिताभ बच्चन हो गए, विराट कोहली, जो भी इस लिस्ट में है उन सबसे आगे हैं। तो ये जो लिस्ट है, ये जो सूची है, इसको 38 देशों के 42,000 लोगों से फीडबैक लेकर तैयार किया गया है। मतलब उनसे पूछा गया कि वे किसकी सबसे ज्यादा तारीफ करते हैं, तो उन लोगों ने कहा कि वो सबसे ज्यादा तारीफ करते हैं यानी कि इस लिस्ट में टॉप पर है बराक ओबामा, सेकेंड नंबर पे बिल गेट्स और थर्ड नंबर पे चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग। और भारत से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये आठवें स्थान पर है। और इसी तरह से अगर महिलाओं में बात करेंगे तो टॉप पर आती है मिशेल ओबामा, बराक ओबामा की वाइफ। और मोदी जी से याद होगा अभी कल ही पढ़ा था कि भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भी इनको मिला है, जिसको क्या कहते हैं, नगदग पेल गी खोरलो। तो ये ध्यान रखना, बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में जारी बुनियादी साक्षरता एवं संख्यात्मकता सूचकांक 2021 में बड़े राज्यों की श्रेणी में टॉप पर कौन रहा? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल। तो ये जो इंडेक्स है ये क्या बताता है कि 10 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनमें क्वालिटी एजुकेशन का स्तर क्या है, ये बताता है ये इंडेक्स। तो बड़े राज्यों में अगर बात करेंगे तो पश्चिम बंगाल टॉप पर है। और बड़े राज्यों में सबसे खराब स्थिति किस राज्य की है? तो आंसर होगा बिहार की। उसी तरह से अगर छोटे राज्यों में बात करेंगे तो टॉप पर आता है केरल और इसमें सबसे खराब स्थिति है झारखंड की। और अगर यूनियन टेरिटरीज केंद्र शासित प्रदेशों की बात करेंगे तो उसमें टॉप पर तो लक्षद्वीप है और लास्ट में है लद्दाख। अच्छा, अभी एक इंडेक्स आया था world wide cost living index, जिसको जारी किया था इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने। उसके अनुसार दुनिया का रहने के मामले में सबसे महंगा शहर किसे बताया गया था? इजराइल के तेल अवीव को। और सबसे सस्ता शहर बताया गया था सीरिया का दमिश्क। आयोग ने देश का पहला गरीबी सूचकांक जारी किया था, उसमें सबसे गरीब राज्य बताया गया था बिहार को, सबसे कम गरीब बताया गया था केरल को। और एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में टॉप पे कौन सा है? टॉप पे है मध्य प्रदेश। उसके अलावा वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक में भारत 66 नंबर पे है, टॉप पे यूएसए है। और क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2022 जो आया था उसमें भारत 10वें स्थान पे है। इसमें पहले, दूसरे, तीसरे स्थान पे कोई भी देश नहीं है, क्योंकि किसी ने भी क्लाइमेट चेंज में अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। चौथे नंबर पे फिर आता है डेनमार्क और पांचवें नंबर पे आता है स्वीडन। अभी बात करें ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स 2021 की तो उसमें भारत 18वें स्थान पे था। अच्छा, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत 101वें स्थान पर है। उसी तरह से digital quality of life index 2021 की बात करेंगे तो भारत 59 नंबर पर है, टॉप पे डेनमार्क है।
ईज ऑफ डूइंग बिजनेस ये इंपॉर्टेंट है, इसमें भारत 63 नंबर पर है। इसको कौन जारी करता है करता है तो आंसर होगा वर्ल्ड Bank. और ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि अभी वर्ल्ड Bank ने इसको बंद कर दिया। बाकी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की बात करेंगे, वैश्विक नवाचार सूचकांक, तो इसमें भारत 46 नंबर पर है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स आया था जिसको रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर जारी करता है, इसमें भारत 142 नंबर पर है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स की बात करेंगे तो भारत 140वें स्थान पर हो गया। खुशहाली सूचकांक आया था जिसमें भारत 139 नंबर पर है। शांति सूचकांक आया था, भारत 135 नंबर पर है। रिश्वत जोखिम सूचकांक आया था, उसमें भारत 82 नंबर पर है। भ्रष्टाचार सूचकांक भारत 86 पे है। लोकतंत्र यानी कि डेमोक्रेसी इंडेक्स आया था, उसमें भारत 53 नंबर पर है। तो अभी इस साल कुछ इंपॉर्टेंट ये इंडेक्सेस हम लोगों ने Current Affairs में पढ़े, तो इनको ध्यान रखना आप। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य के प्रतिबंधित पारंपरिक बैलगाड़ी दौड़ के आयोजन को अनुमति दे दी है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो एक्चुअली में हुआ क्या था, सन 2014 की बात है जब सुप्रीम कोर्ट ने तीन तरह की दौड़ पर रोक लगा दी थी। एक तो जल्लीकट्टू, एक कंबाला और एक ये महाराष्ट्र की बैलगाड़ी दौड़ पर। जल्लीकट्टू आपको बताइए बैल दौड़ है, ये तमिलनाडु में होती है। कंबाला भी आपने सुना था, ये भैंस दौड़ है, ये कर्नाटक की है। और सुप्रीम कोर्ट ने ये रोक किस आधार पर लगाई थी? पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 के आधार पर। तो ये जो जल्लीकट्टू है और ये कंबाला है, इसका तो आयोजन करना शुरू कर दिया गया और अब सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र के बैलगाड़ी दौड़ के आयोजन को भी मंजूरी दे दी है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं, इसके वर्तमान में चीफ जस्टिस कौन है? एनवी रमन्ना है, फोर्टी एट्थ नंबर के। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश जस्टिस कौन रही? तो आंसर होगा फातिमा बीबी। और अगर पूछे कि सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस कौन रही, तो अभी तक तो कोई नहीं थी, लेकिन हमने पढ़ा भी था 2027 में हो सकती है कौन? बीवी नागरत्न। और अभी सुप्रीम कोर्ट में तीन नई जस्टिस भी बनी थी। या फिर ऐसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि वर्तमान में कितनी महिला जस्टिस हैं, न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो आंसर हो जाएगा चार, क्योंकि एक पहले से है इंदिरा मुखर्जी, तीन अभी नई बन गई, कौन? बेला त्रिवेदी, हिमा कोहली और बीवी नागरत्न। और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट एज कितनी होती है? 65 ईयर, जबकि हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की कितनी होती है? 62 ईयर होती है। अब बात यहाँ पे महाराष्ट्र की है तो ये रहा मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई है। और अभी आपको याद होगा विजय हजारे ट्रॉफी को किसने जीत लिया? मुंबई ने, यूपी को हरा करके। और मुंबई बताइए किस द्वीप पर स्थित है? तो आंसर होगा सालसेट द्वीप पर। और किस नदी के मुहाने किनारे स्थित है? तो उल्हास नदी के। देखो मुंबई के साथ में दो दर्रे आपको याद रखने हैं, एक है थाल घाट दर्रा जो कि मुंबई को नासिक से जोड़ता है, दूसरा है भोर घाट दर्रा जो कि मुंबई को पुणे से जोड़ता है। बाकी यहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं। गवर्नर कौन है?
भगत सिंह कोश्यारी और चीफ जस्टिस है दीपांकर दत्त। अभी भारत कौशल रिपोर्ट 2022 आई थी जिसमें टॉप पे रहा था महाराष्ट्र। और अभी महाराष्ट्र से दो प्रोडक्ट आप याद रखना, एक तो सफेद प्याज और एक वाडा कोलम चावल, इनको जीआई टैग मिला था। और पुणे में देश की सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन भी लॉन्च होगी। और पुणे में जो आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के परिसर में एक स्टेडियम है उसका नाम नीरज चोपड़ा के नाम पे कर दिया गया। और पुणे के पिंपरी चिंचवड़ा सिटी क्षेत्र में राजीव गांधी के नाम पर साइंस सिटी का निर्माण भी किया जाएगा। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में rewinding of first 25 years of ministry of electronics and IT नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा एस एस ओबेरॉय ने। तो मेटी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT ministry के पूर्व सलाहकार थे ये एस एस ओबेरॉय, जिन्होंने अभी ये बुक लिखी है जिसका नाम क्या है? Rewinding of first 25 years of ministry of electronics and information technology. अच्छा, इस बुक को रिलीज किसने किया? तो मेटी के वर्तमान सचिव अजय प्रकाश साहनी ने। बाकी डॉक्टर शशि थरूर हमने पढ़ा था, प्राइड प्रेजुडिस पंडित्री नाम की बुक को लिखा इन्होंने। Abhijit Banerjee cooking to save your life नाम से बुक लिखी। और स्मृति ईरानी, इनका पहला नॉवेल आया है जिसका नाम है लाल सलाम। अच्छा, हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT minister कौन है? तो वही है जो रेल मंत्री हैं, यानी कि अश्विनी वैष्णव। ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सहाय योजना शुरू की है? तो आंसर होगा झारखंड। झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन। अभी उन्होंने राज्य के नक्सल प्रभावित जिलों में युवा खेल प्रतिभाओं को पोषित करने के उद्देश्य से ये सहाय योजना शुरू की है। यहाँ पे सहाय की फुल फॉर्म क्या हो गई? Sports action towards harnessing aspiration of youth. तो ये जो योजना है ये वामपंथी उग्रवाद पर अंकुश लगाने के लिए शुरू की गई है, जिसने राज्य के 24 में से 19 जिलों को प्रभावित किया है। तो इस योजना के तहत होगा क्या? 14 से लेकर 19 आयु वर्ग के लड़के और लड़कियों को उन्हें बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, हॉकी और एथलेटिक्स में अपने कौशल का प्रदर्शन करने का अवसर दिया जाएगा। अब बात झारखंड की है तो ये रहा मैप में झारखंड, कैपिटल इसकी रांची है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हो गए और गवर्नर कौन है? रमेश बेस। अभी यहाँ के मुख्यमंत्री ने हमार आपन बजट नाम से एक वेब पोर्टल भी लॉन्च किया था। अभी स्मार्ट सिटी मिशन रैंकिंग में टॉप पे रहा था झारखंड और शहरों की रैंकिंग में टॉप पे रहा था भोपाल। और अभी कोविड महामारी के बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए झारखंड ने अमृत वाहिनी एप्लीकेशन और चैटबॉट एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। और चुनावी बॉन्ड दाता का नाम घोषित करने वाली पहली पार्टी बनी थी झारखंड मुक्ति मोर्चा। और यहीं पे ही कुपोषण को कम करने के लिए आ, समर अभियान भी शुरू किया गया था। और भारत का पहला ड्रैगन फ्लाई जीवाश्म ये झारखंड में ही पाया गया था। और बताइए सेंट्रल कोल फील्ड इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको कहाँ पे? रांची में। और कोल कैपिटल ऑफ इंडिया कहते हैं कि इसको झारखंड के धनबाद को। झारखंड का स्टेट एनिमल है हाथी, केरल का भी है और कर्नाटक का भी है। और हमारे जो ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर हैं अर्जुन मुंडा, उनका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी है खूंटी झारखंड। तो ये याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रो ग्रिड परियोजना ये किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। तो NTPC यानी कि national thermal power corporation limited को आंध्र प्रदेश के सिम्हाद्रि में एक ईंधन सेल आधारित ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रो ग्रिड परियोजना अवार्ड की गई है। तो ऊर्जा मंत्रालय के अनुसार ये भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन आधारित ऊर्जा भंडारण परियोजना होगी और दुनिया की सबसे बड़ी ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रो ग्रिड परियोजनाओं में से एक होगी ये। देखो यहीं से कुछ रिलेट करके आपको पॉइंट्स बताता हूं, जैसे कि गेल, जी ए I L गेल, ये भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन संयंत्र बनाएगा। और हमने पढ़ा था इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन उत्तर प्रदेश में अपनी मथुरा रिफाइनरी में देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट बनाएगी। और इसी तरह से हम लोगों ने पढ़ा था साउथ कोरिया ने भी दुनिया के सबसे बड़े hydrogen fuel cell power plant का भी उद्घाटन किया था। अभी अमेरिका की एक कंपनी है ओहमियम, उसने कहा था कि वो बेंगलुरु में भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर का निर्माण यूनिट शुरू करेगा। और NTPC ने लेह और नई दिल्ली में हाइड्रोजन कार और बसें शुरू की है। उसके अलावा एक और पॉइंट हम लोगों ने पढ़ा था जो बीपीसीएल है, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन के लिए बार्क यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के साथ समझौता किया था। तो ये कुछ पॉइंट्स मैंने आपको जो एक साथ बताए, ये हमने सारे Current Affairs में पढ़े थे, आपको याद होंगे जरूर। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए हाल ही में किसने गांधी टोपी गवर्नर नाम की बुक को लिखा? तो आंसर होगा यारलागड्डा लक्ष्मी। तो हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है एम वेंकैया नायडू जी, उन्होंने इस बुक को रिलीज किया है। और इसे लिखा किसने? तो इसे राजभाषा आयोग और आंध्र प्रदेश के जो अध्यक्ष हैं यारलागड्डा लक्ष्मी प्रसाद, इन्होंने लिखा है। बाकी Prabhat Kumar public service ethics नाम की बुक को लिखा। Doctor S Suryaprakash democracy politics and governance नाम की बुक को लिखा। और Salman Khurshid sunrise over Ayodhya nationhood in our time नाम की बुक को लिखा था। ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए हाल ही में किस भारतीय मूल की महिला को फ्रांस की लग्जरी कंपनी शनेल की ग्लोबल सीईओ बनाया गया? तो आंसर होगा लीना नायर को। तो अभी भारत की लीना नायर को फ्रांस की लग्जरी ग्रुप शनेल में ग्लोबल सीईओ बनाया गया है।
तो ये जो शनेल है ये दुनिया भर में अपने हैंडबैग, परफ्यूम्स वगैरह के लिए फेमस है, तो इनका नाम ध्यान रखना, लीना नायर। बाकी सुसान अर्नोल्ड के बारे में आपने पढ़ा था, अभी डिज्नी बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। Harshvanti Bisht Indian mountaineering foundation की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। और गीता गोपीनाथ तो आप जानते ही हो, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की चीफ इकोनॉमिस्ट हैं, लेकिन अभी इन्हें आईएमएफ की डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर भी बनाया गया। चलो आप बताओ कमेंट बॉक्स में टाइप करके कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, उसकी मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम क्या है। हम बढ़ते हैं आगे। फिर आपको बताना है अभी हाल ही में Bank ऑफ बड़ौदा ने बीओबी वर्ल्ड वेव को लॉन्च किया। अब ये है क्या? तो ये एक पहनने योग्य डिवाइस है, वेयरेबल डिवाइस। तो Bank ऑफ बड़ौदा ने डिजिटल बैंकिंग भुगतान के लिए बीओबी वर्ल्ड वेव नाम से एक समाधान लॉन्च किया है। बीओबी वर्ल्ड वेव मैंने आपको बताया ये एक पहनने योग्य डिवाइस यानी कि वियरेबल डिवाइस है, जो ग्राहकों को अपने शरीर का टेम्परेचर, हार्ट बीट और ब्लड प्रेशर की निगरानी करने की अनुमति देता है। Bank ऑफ बड़ौदा ने पहनने योग्य भुगतान समाधान की पेशकश करने के लिए अभी national payment corporation of India के साथ समझौता किया है। देखो Bank ऑफ बड़ौदा की बात करते हैं, एक तो ये याद रखो अभी दो बैंकों का विलय हो गया, इसमें मर्ज हो गए दो Bank, कौन कौन से? विजया Bank और देना Bank. स्थापना होती है 1908 में, हेडक्वार्टर मिलेगा वडोदरा गुजरात में, और इसके चेयरमैन कौन है? हसमुख अधिया, और संजीव चड्डा इसके एमडी सीईओ बने थे। इसका टैगलाइन क्या होते हैं? India's international bank. ध्यान रखना ये सारे पॉइंट, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए जेतापुर परमाणु रिएक्टर ये किस राज्य में स्थित है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र में। जेतापुर परमाणु संयंत्र ये रत्नगिरी महाराष्ट्र में आपको मिलेगा। ये हम फ्रांस की सहायता से बना रहे हैं और अभी इसको मंजूरी मिल गई है। अच्छा इसकी कैपेसिटी कितनी होगी? 9.6 गीगावाट। और जब ये बन जाएगा ना पूरी तरह से तो ये दुनिया का सबसे बड़ा परमाणु रिएक्टर होगा, जेतापुर परमाणु रिएक्टर। अच्छा एक Current Affairs का प्रश्न आपसे पूछूंगा, बताओ किस वर्ष तक हमारे देश में 9 परमाणु रिएक्टर होंगे? तो आंसर होगा 2024 तक। यह भी Current Affairs में पढ़ा था हम लोगों ने। चलो बताओ कलपक्कम न्यूक्लियर पावर प्लांट या फिर आपसे पूछ ले कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट ये कहां पर है? ये मिलेगा आपको तमिलनाडु में और ये हमने रशिया की सहायता से बनाए थे। नारोरा न्यूक्लियर पावर प्लांट पूछा जाए तो ये उत्तर प्रदेश में है। कायगा न्यूक्लियर पावर प्लांट पूछा जाए कर्नाटक में है। काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट ये आपको मिलेगा गुजरात में और तारापुर न्यूक्लियर पावर प्लांट आपको मिलेगा महाराष्ट्र में। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए बताओ एशिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर, उसका नाम क्या था? अप्सरा। कहां पे स्थापित किया गया? मुंबई में। ध्यान रखना ये। बढ़ते आगे।
फिर बताइए, हाल ही में चर्चा में रही मनोहरी गोल्ड टी का संबंध किस राज्य से है? तो आंसर होगा असम से। और क्यों अभी चर्चा में रही है? क्योंकि ये अभी 99,999 रुपए पर केजी के भाव से बिकी है और इस तरह से ये दुनिया की सबसे महंगी चाय बन गई है। वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया दुनिया की सबसे महंगी चाय का इसने। ये असम के डिब्रूगढ़ जिले की चाय है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत का पहला जीआई टैग भी एक चाय को ही मिला था, कहाँ की? पश्चिम बंगाल की दार्जिलिंग टी को मिला था। और अभी हमने पढ़ा भी था इंटरनेशनल टी डे, ये हम मनाते हैं कब? 15 दिसंबर को। अब बात यहाँ पे असम की है तो ये रहा मैप में असम, कैपिटल इसकी दिसपुर है, मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिस्वा शर्मा और गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी है। अभी आपको याद होगा असम का सर्वोच्च नागरिक राज्य पुरस्कार है जिसको कहते हैं असम वैभव, ये किसको दिया गया? तो आंसर होगा रतन टाटा जी को। अभी भारत का पहला ई फिश मार्केट असम में लॉन्च हुआ था जिसका नाम है फिश वाले। और अभी असम की जूडिमा राइस वाइन को जीआई टैग भी मिला है। ये पूर्वोत्तर की पहली शराब बन गई है जिसे जीआई टैग मिला। ये जुडीमा चावल से बनती है और इसे दिमासा समुदाय के द्वारा बनाया जाता है। और यहाँ का एक नेशनल पार्क है काजीरंगा नेशनल पार्क, ये न्यूज़ में था क्योंकि सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला ये भारत का पहला नेशनल पार्क जो बना था। और असम की एक बॉक्सर का नाम आपको जरूर याद होगा जिन्होंने अभी टोक्यो ओलंपिक में ब्रोंज मेडल जीता था, उनका नाम क्या है? लवलीना बोरगोहेन। अभी असम के गुवाहाटी में दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का पौधा भी लगाया गया। और एक पुटोला नाच आपको याद होगा जरूर, असम ने कोरोना के खिलाफ जागरूकता फैलाने के लिए इसको शुरू किया था। वैसे असम का शास्त्रीय नृत्यकल डांस है सतरिया, बिहू डांस भी वैसे यहाँ पे फेमस है और बगुरुम्बा नृत्य भी आपको ध्यान रखना है। और भारत का सबसे नवीनतम जो नेशनल पार्क है वो असम का सातवां नेशनल पार्क है जिसको कहते हैं देहिंग पटकई नेशनल पार्क। उससे पहले यहाँ पे छठवां नेशनल पार्क बना था, कौन सा? रायमोना नेशनल पार्क, जो कि गोल्डन लंगूर के लिए फेमस है। और इससे पहले पांच नेशनल पार्क कौन कौन से हैं यहाँ पे मैंने आपको बताया, काजीरंगा नेशनल पार्क हो गया एक तो, जो कि एक सिंह वाले गेंडों के लिए भी फेमस है, नामेरी नेशनल पार्क हो गया, मानस नेशनल पार्क हो गया, डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क हो गया और औरंग नेशनल पार्क हो गया। अच्छा, असम की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी थी? अजंता नियोग बनी थी। यहीं पे ही मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना भी शुरू होती है। और भारत का पहला तेल का कुआं कहाँ पे खोजा गया था? डिगबोई असम में। और याद रखना, ऑनलाइन बाढ़ रिपोर्टिंग सिस्टम शुरू करने वाला पहला राज्य आपका असम ही है, तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे चलिए, आप तो बताइए अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 18 दिसंबर को। तो वैश्विक प्रयास की समस्या और चुनौतियों से निपटने के लिए हर साल 18 दिसंबर को इंटरनेशनल माइग्रेशन डे के रूप में मनाया जाता है। थीम क्या रही इस बार की? Harnessing the potential of human mobility.
वैसे 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस, माइनॉरिटीज राइट्स डे के रूप में भी मनाया जाता है। चलिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए हमारे माइनॉरिटीज अफेयर मिनिस्टर कौन है। और 18 दिसंबर को हम विश्व अरबी भाषा दिवस, वर्ल्ड अरब लैंग्वेज डे के रूप में भी मनाते हैं, जिसकी थीम रही अरबी भाषा और सभ्यता संचार, यानी कि the Arabic language and civilization communication. अच्छा, डे वाला क्वेश्चन आ गया। देखते हैं दिसंबर में कौन कौन से डे मनाए हमने। एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाया। एक दिसंबर को नागालैंड ने अपना स्थापना दिवस मनाया, कौन सा? फिफ्टी नाइन्थ। बीएसएफ ने भी अपना स्थापना दिवस मनाया, कौन सा? फिफ्टी सेवेंथ। बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल हैं पंकज कुमार सिंह। दो दिसंबर को नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे, राष्ट्र प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया। दो दिसंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस मनाया और दो दिसंबर को ही विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया गया। फिर तीन दिसंबर को आता है विश्व विकलांग दिवस, वर्ल्ड हैंडीकैप डे। चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया गया, जिसके हमारे चीफ है आर हरि कुमार। चार दिसंबर को इंटरनेशनल डे ऑफ बैंक्स, अंतर्राष्ट्रीय Bank दिवस मनाया। पांच दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे, मृदा दिवस मनाया। छह दिसंबर को भारत और बांग्लादेश ने मैत्री दिवस मनाया। सात दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस, इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे मनाया। नौ दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस यानी कि इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे मनाया। दस दिसंबर को मानवाधिकार दिवस, ह्यूमन राइट्स डे के रूप में मनाया। ग्यारह दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस और बारह दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस मनाया, जबकि बारह दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ न्यूट्रलिटी के रूप में भी मनाया गया। अभी चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे के रूप में मनाया गया। तो ये दिसंबर में कुछ इंपॉर्टेंट डेज हमने मनाए, इनको ध्यान रखना। अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में क्या प्रश्न पूछा था कि यूनेस्को ने अभी किस शहर की दुर्गा पूजा को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया? तो आंसर होगा कोलकाता। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और हाँ गाइज, अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपको बता दूं कि हमारा जो रिवीजन वाला वीडियो आता है उसको आप जरूर देखा करें। तो आपके करंट अफेयर से स्टैटिक क्वेश्चंस को निकालने की जिम्मेदारी हमारी है, वो आपको वहां पे पढ़ाया जाता है और एक ही बार नहीं, वो रिवीजन वाला वीडियो इसीलिए उसको कहा जाता है क्योंकि एक ही शीट बार बार कई बार रिपीट हो जाती है और रिवीजन का मतलब यही होता है एक ही चीज को बार बार पढ़ना। तो अगर एक बार भी आपने उस क्लास को अटेंड नहीं किया तो एक बार करके देखना, अच्छा लगा है तो कंटिन्यू करना, वरना कोई बात ही नहीं है। और सेशन अच्छा लगा तो लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा। और इन क्वेश्चंस का क्विज बना करके आपकी crack exam एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया गया है, वहीं पे आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी, एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न। Thank you.